Deled 1st year में 10 पेपर हैं और Konsa Paper कितने नंबर का है तथा किस पेपर को पास करने के लिए मिनिमम कितने नंबर आपको चाहिए होंगे, इसको लेकर दोस्तों हम पिछले कई वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसे जरूर से देख लें। और इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि आपके किस पेपर को Solve करने के लिए परीक्षा में कितना आपको मैक्सिमम टाइम दिया जाएगा। तो देखिए, पहला पेपर है आपका बच्चे और बचपन और इसका पूर्णांक 70 नंबर है और इसका समय आपको 3 घंटे पेपर Solve करने के लिए मिलेगा। और अगला आपका सेकंड पेपर है शिक्षा के उद्देश्य, ज्ञान और पाठ्यचर्या, जिसका पूर्णांक भी दोस्तों 70 नंबर है और इसको भी सेम 3 घंटे ही आपको पेपर Solve करने के लिए दिए जाएंगे। और अगला आपका तीसरा पेपर है भारतीय समाज एवं शिक्षा, इसका पूर्णांक भी दोस्तों 70 नंबर है और सेम 3 घंटे ही आपको इसमें भी पेपर Solve करने के लिए मिलेंगे। और अगला आपका चौथा पेपर है भाषा संज्ञान और समाज पाठ्यचर्या के संदर्भों में, इसका आपको पूर्णांक 35 नंबर है और 2 घंटे आपको इसमें पेपर Solve करने के लिए मिलेंगे। और इसके बाद में दोस्तों पांचवा पेपर है हिंदी भाषा शिक्षण और प्रवीणता, 60 नंबर का पेपर है और 3 घंटे आपको इसमें पेपर Solve करने के लिए मिलेंगे। और अगला आपका छठा पेपर है English language proficiency and pedagogy, इसमें दोस्तों आपको 60 नंबर का पेपर है, 3 घंटे आपको सेम पेपर Solve करने के लिए दी जाएंगे। और अगला आपका सातवां पेपर है गणित शिक्षण का, 60 नंबर का पेपर है और इसी तरह से आपको 3 घंटे इसमें भी पेपर Solve करने के लिए मिलेंगे। आगे देखिए आपका आठवां पेपर है पर्यावरण अध्ययन, 60 नंबर का पेपर है ये भी, और इसमें भी दोस्तों आपको 3 घंटे पेपर Solve करने के लिए दिए जाएंगे। और इसके बाद में दोस्तों आपका नवा पेपर कला शिक्षा का 30 नंबर का पेपर है, 2 घंटे आपको इसमें पेपर Solve करने के लिए मिलने वाले हैं। और उसके बाद में आपका लास्ट पेपर है सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी, इसमें कंप्यूटर रिलेटेड प्रश्न होंगे, साथ में टेक्नोलॉजी से रिलेटेड प्रश्न भी आपको इसमें पूछे जाएंगे। तो ये आपका 20 नंबर का पेपर है और इसमें आपको 2 घंटे का समय परीक्षा में पेपर Solve करने के लिए दिया जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये समय सीमा इसमें सभी पेपर्स में रहने वाली है। और किस पेपर में कितने नंबर आपको पास होने के लिए चाहिए होंगे, इसको लेकर दोस्तों हमने डेडिकेटेड एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसे जरूर से देख लें। इसी के साथ में दोस्तों पुराने सालों के पेपर्स के वीडियो चैनल पर अवेलेबल है, प्लेलिस्ट से जाकर के आप देख लेना। और उनकी पीडीएफ भी मैंने Telegram Channel पर डाल रखी है। Telegram Channel के अबाउट में जब आप फाइल्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो आपको दोस्तों वहां पर इससे रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएंगी। I hope दोस्तों आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हुए होंगे। फिर भी इससे रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स रहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। जल्दी मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। Thanks for watching this video.